दोस्तों, आज की वीडियो में आपका फिर से फेवरेट टॉपिक लेके आ चुका हूं। वैसे टाइटल और थंबनेल से आइडिया लग ही गया होगा कि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 10 Offline Games के बारे में। काफ़ी लोग मेरे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि कई बार वो ऐसी सिचुएशन में होते हैं कि वो ऑनलाइन गेम्स है वो नहीं खेल पाते। हालांकि ऐसी कौन सी सिचुएशन होती है यार, मैं जानना ज़रूर चाहूँगा जिसमें आप ऑनलाइन एक्सेस नहीं कर पाते। हालांकि कई बार मैं भी ऐसी सिचुएशन में फंसा हूँ, बता नहीं सकता कहाँ पे, बट स्टिल तो वहाँ पे Offline Games खेलने में काफ़ी मज़ा आता है भाई, क्योंकि इंटरनेट की ज़रूरत नहीं होती और आप बिना इंटरनेट की मदद से काफ़ी मस्त मस्त गेम्स है वो खेल सकते हो। और यहाँ पे जो मैं आपको गेम्स बताने वाला हूँ ना, उसमें आपको स्टोरी मोड गेम्स देखने को मिलेंगे, तो नो डाउट गेम खेलने में भी काफ़ी मजा आएगा, गेम प्ले काफ़ी शानदार होगा। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो शुरू करेंगे। लेकिन जो वीडियो का लाइक एम है ना वो तीन हज़ार है, काफ़ी कम रखता हूँ यार, लाइक एम कंप्लीट कर दिया करो। तो जल्द से जल्द वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में उस नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर लो ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। तो इसी के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जो हमारा पहला गेम है वो है हिटमैन ब्लड मनी। दोस्तों सब्र का फल मीठा होता है और कुछ इस केस में ऐसा हुआ भी भाई, कुछ ज़्यादा ही मीठा हो गया, मतलब इतना मस्त गेम बनाया ना भाई। यहाँ पे इसका गेम प्ले चेकआउट कर सकते हो। इवन गेम की जो ग्राफिक्स क्वालिटी है ना वो भी काफ़ी मस्त रखी गई है, मतलब प्ले स्टेशन 2 का गेम भाई क्या ही पोर्ट किया गया है, मेरे को काफ़ी पसंद आया। और यहाँ पे हिटमैन ब्लड मनी में आपको स्टोरी मोड तो देखने को मिलते ही है, जो आपको मिशन दिए जाते हैं ना, आपको कुछ टारगेट्स मिलते हैं, वहाँ पे जाके उन टारगेट्स को मारना है। लेकिन उन टारगेट्स तक पहुंचने के लिए जो आप जर्नी करते हो ना वो काफ़ी मस्त रहती है। रास्ते में आप यूनिफॉर्म चेंज करते हो भाई, सामने वाले एनिमीज को मारते हो, उसके बाद वहाँ पे छिप छिप के जाते हो, तो वो चीज़ देखने में स्टेल्थ में करने में मतलब वो चीज़ें काफ़ी मज़ा आता है। उसके बाद अपने मेन टारगेट को मारते हो और उस लोकेशन से निकल लेते हो। तो पूरा गेम कुछ ऐसा होने वाला है जो कि मेरे को काफ़ी पसंद आया। और गेम का साइज चार जीबी के आसपास है, तो उस, उस हिसाब से फोन में स्पेस खाली रखना। बाकी किस किस ने खेल लिया Hitman Blood Money comment section में जरूर बताना। और गेम का प्राइस तो ऑलमोस्ट सभी को पता चली गया है, पाँच सौ रुपये के आसपास है, जो कि काफ़ी महंगा है बट ठीक भी है। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा दूसरा गेम है वो है कोलिना लेगेसी। दोस्तों काफ़ी लोग मेरे को आजकल कमेंट भी कर रहे थे कि उनको कोई ऐसा एक हॉरर गेम चाहिए जिसकी ग्राफिक्स क्वालिटी और गेम प्ले काफ़ी शानदार हो, तो उनकी डिमांड पूरी हो चुकी है, समझ लो आप ये वाला गेम ट्राई कर सकते हो। इस गेम की स्टोरी लाइन काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। इसमें जो हमारा मेन करेक्टर है ना एलेक्स, वो ग्रैंडमा के घर जाता है वेकेशंस के लिए, लेकिन भाई वो वेकेशंस भाई कब बदल जाते हैं पूरे तरीके से, एक हॉरर एडवेंचर बन जाता है उसके लिए पूरा, क्योंकि घर में जब वो सुबह उठता है ना तो उसको कोई भी नहीं दिखता और घर में आसपास काफ़ी अजीब सी चीज़ें वो दिखाई देती हैं और उसको हर वक्त लग रहा है कि कोई उसे देख रहा है। तो यहाँ पे आपको पजल सोल्व करने को मिलेंगे, इवन थोड़ा डर का माहौल भी बना रहेगा। इस जगह से आपको एस्केप करना है, तो कुछ पूरा ऐसा कंसेप्ट होने वाला है। और गेम प्ले भी काफी मस्त है, ग्राफिक्स क्वालिटी भी देख सकते हो काफी मस्त रखी गई है। तो जिनको कोई हॉरर में मस्त सा गेम चाहिए ना वो इस गेम को जरूर ट्राई करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा तीसरा गेम है उस गेम का नाम है अनअर्थड। गेम काफी पुराना है लेकिन आज की डेट में भी भाई ऐसे गेम्स है वो नहीं बनते। गेम का साइज दो जीबी के आसपास रहेगा और यहाँ पे स्टोरी लाइन काफी इंटरेस्टिंग होने वाले है। काफी लोगों ने शायद प्ले के ऊपर अनचार्टेड सीरीज तो देखी होगी ना, कुछ वैसी अगर वाइब लेना चाहते हो ना एक्शन के मामले में और साथ में एडवेंचर और साथ में प्लस स्टोरी मोड तो आपको देखने को मिल ही रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आप पुरानी लोकेशंस पे जाते हो, वहाँ चीज़ें एक्सप्लोर करते हो और वहाँ पे काफ़ी सारे ट्रैप्स भी होते हैं भाई, उनसे भी बच के रहना होता है। और उसके अलावा कुछ मतलब ऐसे नॉर्मल ह्यूमंस भी है जो कि आपके पीछे लगे हुए हैं भाई, वो चाहते हैं कि आप उस अपनी मंजिल तक ना पहुँच पाओ तो आपको रोकने की कोशिश करेंगे। तो वहाँ पे आपको शूटिंग वाला कंसेप्ट भी वो देखने को मिलेगा। बाकी पजल और एडवेंचर वाला पार्ट सबसे बेस्ट होने वाला है भाई। सोचो आज की डेट में ऐसे गेम्स नहीं बनते भाई, ये इतना पुराना गेम है, मेरे को काफी पसंद था, तो आप कहीं से भी इसको डाउनलोड करके खेल सकते हो। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा फोर्थ नंबर पे गेम आता है उस गेम का नाम है रिटर्न टू प्लेनेट एक्स। दोस्तों यहाँ पे गेम की ग्राफिक्स क्वालिटी तो काफी मस्त है, लेकिन जो इसका गेम प्ले है वो भी ठीक है, लेकिन जो साथ में कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं ना वो थोड़ी सी दिक्कत आपको दे सकते हैं, एकदम से फास्ट मूव नहीं करते। बाकी गेम का कंसेप्ट काफी मजेदार है। यहाँ पे आपको काफी अजीब तरह के एलियंस है वो देखने को मिलते हैं, एलियंस बग्स भी हैं, काफी तरह के क्रिएचर्स भी हैं जिनको आपको जैसे शूट करना है और आपके पास काफी पावरफुल वेपन्स है भाई यहाँ पे, जैसे लेजर गन्स है, ग्रेनेड्स है, एक्सप्लोजिव है, मशीन गन्स है, फ्लेम थ्रोअर है। बस सिंपल यही चीजें देखने को मिलेगी और जितने भी एलियंस क्रिएचर्स आते रहेंगे उनको आप डिस्ट्रॉय करते रहोगे। कुछ पूरा ऐसा कंसेप्ट होने वाला है, बस कंट्रोल्स में थोड़ा सा वर्कआउट हो जाए ना तो उसके बाद ये गेम काफी औसम है। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा फिफ्थ नंबर पर गेम आता है उस गेम का नाम है माइंड सेल। दोस्तों इस गेम की स्टोरी लाइन काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। पहले तो इसमें आपको साइबर पंक वर्ल्ड दिखाया जाता है, वहां पे होता है क्या, साइंटिस्ट है ना एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं कुछ इंसानों के ऊपर और आपके ऊपर भी एक्सपेरिमेंट हो रहा होता है, लेकिन उसके बीच में आप कहीं जाग जाते हो और उसके बाद आप कंफ्यूज होते हो कि मैं यहाँ पे कैसे है, आपको कुछ भी अपने बारे में याद नहीं है, तो फिर आप उन चीज़ों को एक्सप्लोर करते हो। लेकिन जो साइंटिस्ट है वो नहीं चाहते कि आप इस जगह से बाहर निकलो, वहाँ का जो स्टाफ है वो भी आपको रोकने की कोशिश करेगा। तो इसमें आपको फाइटिंग वाला कंसेप्ट भी वहाँ पे देखने को मिलेगा, लेकिन साथ में आप चीज़ें एक्सप्लोर भी कर रहे हो क्योंकि आपको पता भी करना है कि आपके साथ क्या हुआ, तो वो इस गेम को काफ़ी इंटरेस्टिंग बना देती है। तो इसका स्टोरी मोड काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। बाकी बीच में जो डायलॉग्स वगैरह भी देखने को मिलते हैं वो भी ठीक ठाक से हैं। इसके अलावा पजल्स वाला कंसेप्ट भी यहाँ पे रखा गया जो कि काफ़ी मस्त है और लोकेशंस भी काफ़ी अलग अलग देखने को मिलेगी, एनिमीज भी रहेंगे, इसके अलावा बॉस बैटल्स भी देखने को मिलेंगे। तो कुल मिला के गेम काफी मस्त होने वाला है, जरूर ट्राई करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा सिक्स नंबर पर गेम आता है वो है डेविल वॉर थ्री आप सबने डूम सीरीज देखी होगी ना पीसी के ऊपर, कुछ उस लेवल का गेम, वैसे उस लेवल का गेम तो नहीं, मतलब वैसा कुछ कंसेप्ट अगर ट्राई करना चाहते हो मोबाइल में तो आपको ये वाला गेम जरूर ट्राई करना चाहिए। यहाँ पे आपको अलग अलग एरियाज दिए जाते हैं, टोटल सात एरियाज देखने को मिलेंगे। यहाँ पे सबके लॉर्ड्स हैं जो बॉस हैं वो अलग अलग देखने को मिलेंगे, तो उन सबको मारना है। इसके अलावा छोटे छोटे क्रिएचर्स भी आते रहते हैं जो कि बॉस की हेल्प करते हैं, उनको भी आपको मारना होगा। तो वो चीज़ देखने में काफी औसम लगती है। इसके अलावा आप अपनी खुद की जो स्किल्स है वो आगे जाके और भी अनलॉक कर पाओगे। बाकी शूटिंग कर रहे हो मस्त सी, बड़े बड़े बॉस बैटल्स देखने को मिल रहे हैं, तो वो चीज़ देखने में काफी कूल लगती है। और कुछ ऐसा ही कंसेप्ट आपको डूम में देखने को मिलता है, तो इसलिए वैसा बोला था। बाकी गेम काफी मजेदार है, जिनको सिर्फ ऐसे शूटिंग करना पसंद है ना ऐसे खतरनाक क्रिएचर्स के ऊपर, तो उनको ये वाला गेम जरूर ट्राई करना चाहिए। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा सेवन्थ नंबर पर गेम है तो उस गेम का नाम है मॉन्स्टर हंटर स्टोरीज। दोस्तों अगर आपको कुछ एनिमे स्टाइल में गेम चाहिए और साथ में स्टोरी मोड भी चाहिए ना, तो इस गेम को बिल्कुल भी मिस मत करना। वैसे नाम से काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, लेकिन यहाँ पे जो इसका स्टोरी मोड है उसमें जो कट सीन है ना भाई, वो मतलब पीसी लेवल के देखने को मिलते हैं, जो काफ़ी मस्त है। इवन गेम प्ले भी काफ़ी मस्त है, ओपन वर्ल्ड एनवायरनमेंट देखने को मिलता है और यहाँ पे स्टोरी मोड भी देखने को मिलेगा। तीन दोस्तों की कहानी होने वाली है भाई, वो कुछ ऐसा कर देते हैं उसके बाद कि उनके गाँव के ऊपर ना अटैक भी हो जाता है, उसके बाद डार्क वाला कंसेप्ट वही रहता है, ड्रैगन्स वगैरह भी अटैक करते हैं और यहाँ पे आप उनको फाइट करते हो, खुद का एक ड्रैगन लेके जाते हो, कुछ ऐसा कंसेप्ट जैसे पोकेमोन वाला होता है ना, कुछ वैसा कंसेप्ट भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जो बैटल्स होते हैं वो टर्न बेस्ड वाला कंसेप्ट रहता है। इसके अलावा बाकी जो पूरा गेम होता है ना वो ओपन वर्ल्ड रहता है। तो स्टोरी मोड मैंने पूरा अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि जैसे जैसे आप खेलोगे आपको स्टोरी आगे पता चलती रहेगी, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे मैं अगर आधी से ज़्यादा स्टोरी रिवील कर दूंगा तो आप क्या जाके खेलोगे। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा एट्थ नंबर पर गेम है तो उस गेम का नाम है ब्लडी फाइट। हालांकि काफ़ी कंसेप्ट यहीं से क्लियर हो गया होगा कि सिंपल जो ऐसे स्ट्रीट गैंग्स होते हैं या प्रिजन में फाइट्स होती है ना, ऐसे पूरे खून खराबे वाली, वही कंसेप्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अलग अलग जो करैक्टर्स देखने को मिलते हैं ना, उनके पास पावर्स भी अलग अलग होती हैं भाई, सबका जो फिनिशर्स रहता है वो अलग रहते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं। तो अगर आपको कुछ ऐसे स्ट्रीट गैंग वाले, ऐसे फाइट वाले, प्रिजन वाले गेम पसंद आते हैं ना, तो इस गेम को बिल्कुल भी मिस मत करना। दोस्तों जो हमारा नाइन्थ नंबर पर गेम है तो उस गेम का नाम है मिसगाइडेड नेवर बैक होम। दोस्तों यहाँ पे गेम की स्टोरी बहुत प्यारी होने वाली है। एक बार टाइम के लिए ना मतलब ग्राफिक्स थोड़े से इग्नोर मार देना, हालांकि ग्राफिक्स अच्छे हैं, उतनी डिटेलिंग अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी जो गेम की स्टोरी लाइन है वो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसमें जो आप करैक्टर प्ले कर रहे हो ना, वो अपने दोस्त को बचाने के लिए किसी एक अनदर वर्ल्ड में ही चली जाती है भाई, और वहां पे काफी अजीब तरह के क्रिएचर्स है वो देखने को मिलते हैं। तो वो चीज़ देखने में काफी कूल लगती है। इवन जो आसपास का माहौल बनाते हैं ना भाई, वो भी काफी खतरनाक लगता है, और उसको लगता है कि जो क्रिएचर्स हैं वो रियल लाइफ में इसके साथ यहाँ भी अट्रैक्ट कर रहे हैं भाई, वो चीज़ काफ़ी मस्त लगती है। तो यहाँ पे स्टोरी लाइन काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। ग्राफिक्स क्वालिटी में जो डिटेलिंग है ना, अगर थोड़ी सी और ज़्यादा इंप्रूव हो जाए तो ये गेम काफ़ी मस्त होने वाला है। जिनको हॉरर टाइप के गेम पसंद है ना, वो इस गेम को जरूर ट्राई करें। दोस्तों जो हमारा टेंथ पोजीशन पर गेम है तो उस गेम का नाम है मिसिंग। इस गेम को मैंने पहले भी एक बार कवर किया था, इसलिए फिर से कवर कर रहा हूँ। ये एक इंडियन गेम होने वाला है। पहले तो बता दूं सिर्फ पचास एम बी का गेम है, लेकिन इसकी जो स्टोरी लाइन है वो रियल इंसिडेंट्स के ऊपर है भाई, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर उस हिसाब से आप खेल सकते हो। एक लड़की है जिसको किडनैप कर लिया गया और रेड लाइट एरिया में ले, ले जाया जाता है, और वहाँ पे वो कैसे सर्वाइव करती है वो पूरा गेम आप कंट्रोल करते हो। तो वो चीज़ इन्होंने काफ़ी अच्छे से दिखाई है कि कितनी गर्ल्स है वो मिसिंग हो रही है। तो एक सीरियस इशू के ऊपर गेम होने वाला है, मैं पहले बता दूं, अगर खेलना चाहो तभी खेलना। बाकी काफ़ी अच्छा काम किया था गेम के डेवलपर्स ने, ग्राफिक्स क्वालिटी काफ़ी अच्छी रही, जो स्टोरी टेलिंग का तरीका था वो भी काफ़ी मस्त था। तो आपको एक बार इस गेम को जरूर ट्राई करना चाहिए। और दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो में से एक भी गेम पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और लास्ट वाला जो इंडियन गेम था ना भाई, उसको एक बार ट्राई जरूर करना। शायद प्ले स्टोर पे आपको देखने को ना मिले तो किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट से डाउनलोड करके देख सकते हो, उस गेम को खेल सकते हो। गेम काफ़ी अच्छा बनाया था भाई इंडियन डेवलपर्स ने, ग्राफिक्स डिटेलिंग हर एक चीज़ में अच्छी खासी डिटेल, स्टोरी लाइन पे भी काफ़ी अच्छा ध्यान रखा गया था और एक सीरियस इशू के ऊपर गेम था, तो उसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में उस नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करना, तभी आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। And thanks for watching this video.